नमस्ष्कार दोस्तो मैं राज आपके अपने आसान ग्यान चनलिकर आपका स्वाधत करता हूँ दोस्तो आज मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बहुत ही खास जायन करें देने वाला हूँ कि क्या कभी आपका data आपका personal data आपका नाम, number, mobile number आपका address, आपका email ID आपका email ID का password आपका ATM का pin, credit card की details क्या कभी dark web पर याने की internet के एक ऐसे पार्ट जिसको dark web अब यह क्या होता है dark web यह मैं आपको बाद में बताऊँगा main चीज़ यही, क्या कभी यह सब चीज़ आपकी market में leak हुई है, क्या है data आपका hack हुआ है कभी यह आप पता कर सकते हैं, इसके लिए Google ने एक free feature निकला है अभी मैं आपको दिखाये तो कैसे use करना है आपका data leak हुआ है, तो कहां से हुआ और किस website के तुरू हुआ है, वो आप एक minute में बता कर सकते हैं, और फिर उससे बचने के लिए क्या करना है, वो भी आपको मैं बता दूँगा, चलिए हम शुरू करते हैं इसके पहले देखेजिए मैना चेनल है YouTube पर आसान ग्यान, आप इसको सब्सक्राइब करिए, ताकि इस तरह की वीडियो से रजान करिए, आपको आपके नोटिफिकेशन मिलती रहे हैं, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आपको सिर्फ गूगल के सर्च बार प्लिखना है one.google.com one.google.com लिखिए और उसके बाद ही जो सामने पेच खुल के आएगा, इसमें आप देखिए ये लिखाएए है open, sorry, dark web report, इसको open करना है और यहां लिखिए try now, ये जो लिखाए है try now पे click करिए उसके बाद आपको नीचे लिखावा रहा है run scan जैसी आप scan के लिए run करेंगे, ये run हो जाएगा, उसके बाद view all results अब यहां देखिए आप किस site से मेरा क्या data leak हुआ है, जैसे पहली वाली जो लिखी वहाँ पे लिखाए email name, address, phone number ये leak हो चुके है second वाली site से 2019 में 6 फरवरी को मेरा data leak हो गया था मतलब मेरा email ID और password, जब मैंने इसको open किया, literally उस time मेरा email ID का password यही था, 150 से ही शुरू हो रहा था तो कहने का मतलब यह है कि आप देख सकते है कि किस website से कब आपका data leak हुआ था जैसे देखिए यहां red bus लिखा है, इसका मतलब यह है कि red bus का data leak हुआ है आपका data leak हो चुकी और वहां से आपका data leak हो चुका है पहले, इस तरह से आप देख सकते है कि आपका data कब कहां से leak हुआ था और हुआ था तो आप future में आप क्या करेंगे जिससे कि आपका data leak नहों यह नीचे आपको suggestion दिये हुए है तो जानकारी केसे लगी दोस्तों अकर यह जानकारी आपको अच्छ लगी है तो मैंने चैनलने को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए थैंक्यू सो मच फर वाचिंग